Hello everyone, welcome to skill I Q. Skill I Q में आपका स्वागत है। तो हम कर रहे थे हमारा सिनोनिम्स लूसेंट बुक से, तो पार्ट नंबर ट्वेल्व में आपका स्वागत करते हैं। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपने वर्ड्स को। सबसे पहला वर्ड है डिफ़िकल्ट। एडजेक्टिव के रूप में यहाँ पे इसको लिया गया है, इसका मतलब आप जानते ही हैं। सबसे पहले जो है इसके दो तीन मतलब्स हैं, तो सबसे पहला इंग्लिश का मतलब जो है इसका देखते हैं। Not easy to do to do और अंडरस्टैंड, मतलब इतना आसान नहीं होना किसी भी बात को समझना। आ डिफ़िकल्ट टेस्ट और प्रॉब्लम, मतलब कोई भी टेस्ट है या कोई भी प्रॉब्लम है तो वो अगर उसके आगे डिफ़िकल्ट लगा दिया गया तो उसको इतना आसान नहीं है उस चीज़ को, उस बात को, उस टेस्ट को जो है समझना। हम्म? एक एग्जांपल और है, I find it difficult to get up early in the morning, है ना। मुझे जो है बहुत मुश्किल होती है, अ, मुझे बहुत मुश्किल होती है कि मुझे जो है सुबह सुबह उठने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, मतलब वो बहुत परेशानी महसूस करता हूँ। दूसरे मीनिंग की बात करेंगे तो नॉट फ्रेंडली, रीजनेबल और हेल्पफुल, मतलब फ्रेंडली नहीं है, जिस चीज़ तक पहुँचना या फिर हो सकता है वो रीज़नेबल हो, मतलब रीज़नेबल का मतलब होता है जिस चीज़ तक हम पहुँच सकते हैं, और हेल्पफुल तो आप जानते ही हैं। आ डिफ़िकल्ट कस्टमर, है ना, मतलब क्या है कि एक कस्टमर जो है, कस्टमर के आगे इसने डिफ़िकल्ट लगाया, इसका मतलब ये है कि हाँ हो सकता है वो चीज़ ले तो लेगा, बट वो थोड़ा सा कन्विंस करना उसको एक तरीके से बहुत कठिन काम है। डिफ़िकल्टीज से बनने वाला एक वर्ड है जो नाउन होता है, जिसका मतलब समस्या, कठिनाई या परेशानी, और वाई को काट के आई ई एस जब लगा देते हैं तो डिफ़िकल्टीज बनता है, जो कि इसका प्लूरल फॉर्म बनता है। कॉम्प्लिकेट, थॉर्नी और हार्ड और अप हिल, ये सब जो है इसके सिनोनिम्स हम कह सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिप्लोमेट। डिप्लोमेट एक नाउन होता है, डिप्लोमेट्स इसका जो है प्लूरल फॉर्म होता है, इसका मतलब राजनीतिक या फिर कुशल कूटनीतिक, ये सब जो है मतलब हम कह सकते हैं। राजनीतिक कुशल मतलब राजनीति में जो है जो तैयारियां की जाती हैं, जो क्या बोलते हैं उनको, जो कूटनीतियाँ बनाई जाती हैं, वो जो है डिप्लोमेट जो है बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है मीनिंग की बात करेंगे तो एन ऑफिशियल, वो वो ऑफिशियल व्यक्ति who represents his country in a foreign country, ये भी एक डिप्लोमेट जो है होता है। जैसे कि a diplomat at the embassy is in Rome, मतलब एक डिप्लोमेट है जो एम्बेसी में है रोम की। डिप्लोमेटिक जो है एक एडजेक्टिव बनता है, इसका मतलब राजनयिक या कूटनीतिक या नीति संबंधी। डिप्लोमेटिकली जो है एक एडवर्ब बनता है, हमारा यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, ये एडवर्ब होता है एक।
इसका मतलब हो गया व्यवहार कुशलता से या राजनयिक जो है रूप से। डिप्लोमेसी जो है नाउन बनता है, A C Y ending words जो है नाउन होते हैं। डिप्लोमेसीज इसका प्लूरल फॉर्म बनता है, इसका मतलब चतुराई, चालाकी, कूटनीति, व्यावहारिक कुशलता, ये सब जो है मतलब कह सकते हैं। डिप्लोमेटिस्ट जो ये सब चीज़ें करता है, ठीक है, व्यवहार कुशल व्यक्ति होता है या राजनयिक या राजनयिज्ञ या राजनयिक जो है होता है। सिनोनिम्स की बात करेंगे तो गो बिटवीन, मीडिएटर, मॉडरेटर या फिर नेगोटिएटर जो है हमारे सिनोनिम्स होते हैं डिप्लोमेटिक के। नेक्स्ट वर्ड है डिसग्रेसफुल। ये एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब अपमानजनक या अपमानकारक, लज्जाकारक या फिर शर्मनाक भी आप इसको कह सकते हैं। मीनिंग की बात करेंगे तो very bad, making other people feel sorry और एम्ब्रेस्ड, मतलब जो है बहुत ही मतलब एक ख़राब जो है प्रदर्शन एक तरीके से आप इसको कह सकते हैं। The behaviour of the team's fans was absolutely disgraceful, है ना। जो टीम के जो फैंस थे ना, उनका बिहेवियर जो है अपनी टीम के प्रति अच्छा नहीं था, बिल्कुल डिसग्रेसफुल था। डिस डिसग्रेस्ड ये एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब बेआबरू, समझते होंगे आप बेआबरू का मतलब है ना। उसके बाद dis disgracefully, double L Y ending जो वर्ड्स होते हैं ना, ज़्यादातर वो एडवर्ब जो है हमारे होते हैं, ठीक है। तो ये अपमान सहित आप कहेंगे, रहित नहीं सहित, डिसग्रेसफुली। तो डिसग्रेस जो है वर्ब के रूप में भी हम यूज़ करते हैं। डिसग्रेस्ड, डिसग्रेस्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है, इसका मतलब कलंकित करना, अपमानित करना, निरादर करना, है ना, सम्मान ना देना, ये सब जो है मतलब कह सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करेंगे तो डिसऑनरेबल कह सकते हैं, ड्रेडफुल कह सकते हैं, सेमफुल कह सकते हैं और मीन भी आप इसका कह सकते हैं। मीन थोड़ा सा, वैसे तो चारों ही वर्ड्स जो है नोन हैं, काफ़ी मीनिंग जो है देखते ही समझ में आ जाता है, बट मीन जो है बिल्कुल ही देखते ही समझ में आ जाता है। उसके बाद जो है डिसमे, डिसमेड, डिसमेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। हताश करना, निराश करना, त्रास्त करना, ये सब मतलब होते हैं। क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि वहाँ पे वाई को काट के हम आई ई एस लिख रहे थे, बट यहाँ पे वाई को काट नहीं रहे हैं, लेकिन उसके साथ जो है हमने ई डी ऐड करके सेकंड और थर्ड फॉर्म बनाया है। क्या कारण है इसके पीछे? मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे मुझे कि इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है या होता है। मीनिंग की बात करेंगे तो a strong feeling of disappointment और सैडनेस, है ना। जैसे कि I realise to my dismay that I was going to miss the plane, मतलब मैं अपनी जो डिसमे है, अपना जो दुख है, अपनी जो निराशा है, हताशा है, उसको मैं रियलाइज़ कर चुका था कि मुझे जो है जाना था और मैं अपना प्लेन जो है मिस कर चुका था, अपनी फ़्लाइट जो है मिस कर चुका था। डिसमेड एक एडजेक्टिव भी बनता है जो कि सेकंड और थर्ड फॉर्म के रूप में लिखा जाता है। ये एक एडजेक्टिव का काम भी करता है, इसका मतलब हतोत्साहित भी आप कह सकते हैं।
डिप्रेस, डिसअपॉइंट, टेरिफाई, डिस्करेज और हॉरिफाई सारे के सारे वर्ब्स हैं, because हमारा मेन वर्ड जो है वर्ब है, तो ये सारे के सारे जो है हमारे वर्ब्स हैं, तो ये जो है हमारे इसके क्या होते हैं, सिनोनिम्स जो है गिने जाते हैं। डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी नाउन है, टी वाई एंडिंग वर्ड्स जो होते हैं वो नाउन होते हैं, लगभग नाउन होते हैं, ठीक है। और विभिन्नता, विषमता, विविधता, परिवर्तन, ये सब जो है इसके, अ, जो है मीनिंग्स होते हैं। इंग्लिश मीनिंग की बात करेंगे तो to wide variety of something, मतलब किसी चीज़ की अलग सी जो है एक कैटेगरी या फिर जो है उसको वो अलग से उसके बारे में जो है अगर कुछ बताया जाता है, जैसे कि culture and, and ethnic diversity. Ethnic मतलब, अ, जो, जो, जो सोच समझ होती है, जो नैतिकता होती है, ठीक है, उसको एथिक्स बोलते हैं। तो डाइवर्सिफिकेशन और डाइवर्सनेस, ये जो है नाउन्स बनते हैं, इनका मतलब विभिन्नता या विविधता जो है होता है। डाइवर्सिफाइड जो है एक एडजेक्टिव होता है हमारा, इसका मतलब विविध या अलग-अलग प्रकार का या नाना प्रकार का, ये सब मतलब होते हैं। डाइवर्स और डाइवर्स, ठीक है, ये जो है दो जो है ये हमारे वर्ब्स बनते हैं इससे, ठीक है, विविध प्रकार का या तरह तरह के अनेक जो है इसके मतलब भी होते हैं। उसके बाद जो है डिफरेंस और वैरायटी और रैंक, ये जो है हमारे, अ, जो है क्या है इसके सिनोनिम्स हैं। रैंक जो है एक नाउन के रूप में यूज़ किया जाने वाला वर्ड है और इसका मतलब दो तरीके के वर्ड, दो तरीके से इसको यूज़ किया जाता है पार्ट ऑफ स्पीच के हिसाब से। एक तो वर्ब के रूप में जहाँ पे इसका मतलब होता है पंक्ति में रखना या श्रेणीबद्ध करना, दूसरा नाउन के रूप में इसका मतलब होता है एक ही प्रकार की विभिन्न वस्तुएँ, ठीक है, उनमें कुछ क्वालिटीज़ जो है एक ही जैसी होती हैं, तो उन चीज़ों को जो है रैंक एक तरीके से बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ड्रेनेज। आप जानते होंगे कूड़ा कचरा जो निकासी की जाती है पानी और कूड़े कचरे की, उसको ड्रेनेज जो है बोलते हैं। ड्रेनेज सिस्टम आपने बड़े अच्छे तरीके से सुना होगा, ठीक है, तो नाउन वर्ड के रूप में हम इसको यूज़ करते हैं। इसका मीनिंग क्या होता है? A system used for making water etcetera flow away from a place, है ना, जिसमें पानी या फिर कूड़ा करकट जो है एक जगह से हटाना, उसको जो है एक सिस्टम, उस सिस्टम को बोलते हैं ड्रेनेज जो है सिस्टम। ड्रेन जो है वर्ब के रूप में भी यूज़ किया जाता है और अपने जो है किसके रूप में, नाउन के रूप में भी यूज़ किया जाता है। अगर वर्ब के रूप में यूज़ करते हैं तो इसका मतलब पानी निकालना या कूड़ा करकट निकालना या हटाना या सफाई करना कह सकते हैं आप। लेकिन ड्रेन का मतलब नाली या फिर अपवाहिका जो है होता है। ये एक साइंस, साइंस का वर्ड आ जाता है अपवाहिका। सिनोनिम्स की बात करेंगे तो सीवेज कह सकते हैं और वेस्ट भी आप जो है इसका सिनोनिम कह सकते हैं। ड्रामेटिस्ट जो है, ड्रामेटिस्ट्स, इसका जो है प्लूरल फॉर्म बनता है, आप इसका पार्ट ऑफ स्पीच भी जानते हैं। मीनिंग की बात करें इंग्लिश की तो a person who writes plays for the theatre, radio और टीवी, मतलब एक ऐसा व्यक्ति ड्रामेटिस्ट होता है जो किसी भी टीवी के लिए या थिएटर के लिए, रेडियो के लिए जो है क्या लिखता है, प्ले लिखता है। ड्रामे ड्रामे, ड्रामेटर्जिक ड्रामेटर्जिक अच्छा वर्ड है, स्पेलिंग के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट वर्ड है। ये एक एडजेक्टिव होता है और इसका मतलब आकस्मिक यानी कि अचानक एकदम से, सडनली या फिर नाटकीय रूप से आप इसका मतलब कह सकते हैं। ड्रामेटर्जी, ड्रामेटर्जी नाउन होता है, नाट्य या नाट्यता आप इसका मतलब कह सकते हैं। ड्रामेटाइज ये एक वर्ब होती है, ड्रामेटाइज्ड, ड्रामेटाइज्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। इसका मतलब दृश्य बनाना या फिर नाटकीय दृश्य बनाना या नाटकीय रूप देना, ये सब जो है मतलब कह सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करेंगे तो कॉमेडियन कह सकते हैं, प्ले राइट कह सकते हैं, प्ले राइटर कह सकते हैं, स्क्रिप्ट राइटर भी आप जो है कह सकते हैं सिनोनिम। उसके बाद है ड्रंकर्ड, ड्रंक से बना है या ड्रिंक से बना है, ठीक है। तो ड्रंकर्ड जो है हमारा क्या होता है, वैसे तो थर्ड फॉर्म के रूप में भी यूज़ करते हैं इसको ड्रिंक की, ठीक है। तो drink drank drunk, drink drank drunk, नहीं थर्ड फॉर्म नहीं बनता ये, ये नाउन वर्ड है, ठीक है। वैसे रू जो इसका क्या बोलते हैं रूट वर्ड होता है वो ड्रिंक ही होता है, वहीं से निकला है ये। तो इसका मतलब पियक्कड़ या शराबी जो बहुत ज़्यादा हैबिचुअल हो चुका है ड्रिंकिंग करने का, तो उसको ड्रंकर्ड पर्सन बोलते हैं। ड्रंकर्ड इसका प्लूरल फॉर्म बनता है, एस लगाने से इसका प्लूरल फॉर्म बनता है। और someone who frequently gets drunk है ना, जो बहुत ज़्यादा मतलब शराब का सेवन करता रहता है उसको ड्रंकर्ड पर्सन बोलते हैं। सिनोनिम की बात करेंगे तो ड्रिंकर कह सकते हैं, ड्रंक कह सकते हैं, ये होता है थर्ड फॉर्म जो मैं बात कर रहा था। लश हो सकता है, तरबतर, सोक हो सकता है। सोक का मतलब होता है भिगोना या डुबोना, जैसे कि blood had soaked through the क्या हुई बैंडेज, जो बैंडेज बांधी हुई थी मतलब चोट लग गई थी बाय चांस, और उसके ऊपर आपने पट्टी बांधी है और वो पट्टी के ऊपर से भी जो है ब्लड के निशान बाहर आ रहे हैं, जैसे वाइट पट्टी है तो उसके ऊपर से रेड निशान तो दिखेंगे ही, तो वो सूख कर चुकी है वो पट्टी, है ना, वो उसको भिगो चुकी है ब्लड में पट्टी को पूरे तरीके से, तो वो सूक्ड जो है यहाँ पे होता है। नेक्स्ट जो है हमारा ड्यूरेशन है। ड्यूरेशन नाउन के रूप में यूज़ किया जाता है, अवधि, लंबाई, है ना, ये सब मतलब होता है। ड्यूरेशंस जो है इसका प्लूरल फॉर्म होता है। Same the time something last है ना, जो जो लास्ट जो टाइम होता है ना उसको बोलते हैं, एक दी गई मियाद जिसको बोलते हैं ना, हिंदी में अच्छा वर्ड है, उर्दू का वर्ड है ये मियाद। Please remain seated for the duration of the flight, मतलब ये जो है कोई जहाज़ में कह रहा होगा, होस्टेस हो सकता है कह रही हूँ कि आप जो है अपनी सीट पर रहें, जो फ्लाइट जब जिस दौरान जो फ्लाइट उड़ेगी तो उस समय पे आप जो है अपना सीट पे बिल्कुल बैठे रहें, मतलब आराम से सीट बेल्ट लगा के।
ड्यूरेटिव जो है एक एडजेक्टिव होता है जिस, तो उसका मतलब टिकाऊ जो है आप कह सकते हैं। ड्यूरेटिव जो है नाउन के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, उस समय भी इसका मतलब टिकाऊ ही होता है। सिनोनिम्स की बात करेंगे तो एक्सटेंट कह सकते हैं, पीरियड कह सकते हैं, स्ट्रेच कह सकते हैं, लेंथ भी आप इसका कह सकते हैं। स्ट्रेच, स्ट्रेच का मतलब वैसे खींचना भी होता है, ठीक है। स्ट्रेच का मतलब क्या होता है, खींचना भी होता है, लेकिन खींचना ड्यूरेशन के टाइम में स्ट्रेच जब यूज़ करते हैं, बहुत बार देखा गया कि इस वर्ड का यूज़ जो है टाइमिंग या ड्यूरेशन टाइम, जो ड्यूरेशन होती है उसको बताने के लिए भी बहुत बार देखा गया इसका यूज़। आप जो है कमेंट बॉक्स में सेंटेंस बना के भी आप जो है इस बात को बता सकते हैं। कभी त, कभी भी नहीं भेजा आप लोगों ने सेंटेंस आज तक। मुझे इस बात का दुख है कि आप लोग एटलीस्ट सौ डेढ़ सौ बच्चे तो वीडियो देखते ही हैं, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग सेंटेंस बना के कभी भी नहीं बताते, ये गलत बात है आप लोगों की। ड्वार्फ इसका मतलब बोना या वामन कह सकते हैं, ड्वार्फ्स या ड्वार्फ्स इसका सेकंड और थर्ड फॉर्म कह रहा था। प्लूरल फॉर्म जो है इसके दोनों बनते हैं, वी ई एस लग के भी बनता है और एफ लग के भी बनता है, दोनों में से कोई भी गलत जो है नहीं होता। ड्वार्फिस जो है एक एडजेक्टिव होता है, वामनिका जो आप इसका कह सकते हैं। ड्वार्फिज्म ये एक प्रोसेस हो गया बोनेपन का, और ये भी जो है ड्वार्फनेस भी, ड्वार्फिसनेस भी जो है हमारा सेम वही होता है बोनापन। एल्फ, जीनोम और लिली, लिलीप्यूटेशन, लिलीप्यूटेशन और पिग्मी, टॉम और थंब, ये सब जो है मतलब हमारे ड्वार्फ के होते हैं, या फिर आप सिनोनिम्स जो है इनको कह सकते हैं। डायनेमिक शक्तिमान, गतिशील या गत्यात्मक, जो हमेशा गति में रहता है उसको डायनेमिक बोलते हैं। एडजेक्टिव जो है इसका ये जो है पार्ट ऑफ स्पीच होता है, और डायनेमिक्स जो है इसका प्लूरल जो है फॉर्म होता है। इसके मीनिंग की बात करेंगे तो आप कह सकते हैं full of energy and ideas, active भी इसका मीनिंग आप कह सकते हैं। और दूसरा मीनिंग कह सकते हैं आप इसका that causes moment, force और पावर, मतलब फोर्स और पावर की दृष्टि से जो मोमेंट होती है वो भी जो है डायनेमिक एक तरीके से होती है। एग्जाम्पल्स की बात करेंगे तो आप कह सकते हैं dynamic government is necessary to meet the demands of a changing society. जो डायनेमिक गवर्नमेंट होती है वो जो है वो ज़रूरी है उसके लिए कि वो जो है डिमांड्स को देखे, जो चेंजेस हो रहे हैं सोसाइटी में, उन वो जो गवर्नमेंट होती है उस प्रकार की जो चेंजेस हो रहे होते हैं सोसाइटी में, समाज में, संस्कृति में, जिस भी तरीके से चेंजेस हो रहे हों, टेक्निकली, सोशली, जिस भी प्रकार के चेंजेस हो रहे हैं, तो वो गवर्नमेंट भी जो है अपने आप में एक चेंज लेके आए, उसी तरीके की सोच जो है रखे, ठीक है, और अपने व्यूज़ भी उसके अंदर जो है डाले और सोसाइटी की और समाज की जो है प्रगति करे, तो उस टाइप की गवर्नमेंट को डायनेमिक गवर्नमेंट बोलते हैं।
दूसरा जो है एग्जाम्पल है यहाँ पे, we need someone dynamic and forward looking, है ना। हम जो है, हमें जो है एक ऐसे पर्सन की ज़रूरत है जो आगे की सोचता हो। तो दोनों मीनिंग जो है इन दोनों सेंटेंसेस से क्लियर हो जाते हैं। डायनेमिकल एक एडजेक्टिव होता है, गतिशील या सक्रिय। डायनेमिकली एक एडवर्ब बनता है इससे, संचालन शक्ति से या सक्रिय रूप से। डायनेमिज्म, डायनेमिज्म जो है नाउन बनता है, गतिशील उत्साह या गतिवाद कह सकते हैं आप इसका। प्रोसेस होती है ये। I S M ending words जो है एक प्रोसेस होते हैं, ठीक है, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। डायनोमीटर, ये जो है एक डायनोमीटर जो है, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछता हूँ कि जो डायनोमीटर होता है वो किस चीज़ को मापने का काम करता है, ठीक है। नाउन तो होगा ही क्योंकि किसी चीज़ का नाम है, ठीक है। एक्टिव, पावरफुल, एनर्जेटिक और फोर्सफुल जो है इसके सिनोनिम्स जो है एक तरीके से बनते हैं। तो ये जो है इस तरीके से हमारे जो है वर्ड्स यहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं। यहाँ पे पार्ट नंबर क्या है हमारा, ट्वेल्व जो है ख़त्म हो जाता है। पार्ट नंबर थर्टीन की बात करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो इस प्रकार से हमारा जो है ये एक अच्छा सेशन आप इसको कह सकते हैं। वर्ड्स थोड़े थोड़े से अन नॉन के कैटेगरी में नहीं थे, एक दो वर्ड्स को देख छोड़ के रैंक था जैसे, ठीक है। तो इस तरीके के वर्ड्स थे जो मैं आपसे क्वेश्चंस पूछता हूँ उनका भी आंसर किया करें ताकि मुझे भी अच्छा लगे और मुझे ये पता चले कि आपने वो वीडियो को वहाँ तक देखा है, ठीक है। तो thanks for watching, thank you so much. इसी नोट के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching, thank you so much. जाने से पहले शेयर ज़रूर करना है और दूसरा चैनल डीप स्टडी जो है आप ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि हमें एक अलग से सपोर्ट भी मिलती रहे। तो thanks for watching, thank you so much friends, thank you so much.